तो अब यहां का और फिरते आरे हुँ एक नीव ब्लोग के साथ और आज का जो ब्लोग है वह एक फूड ब्लोग है एगें मैं फूड ब्लोग के साथ आई हूँ तो अभी मैं जहां ब्लोग बनाने आई हूँ वह एक नायासा कैफे है एक नायसा सौब है फासफूड का तो अभी मैं जिस कैफे में मतलब जिस सौड में रिवीव बनाने आई हूँ उसका आदा में इसके फासफूड जो कि बनपूर में खाली में ओपन हुआ है तो यह बनपूड के मतलब आसाञ़ऽओ में बनपूर के चांबान एडिया में ओपन हुआ है तो रिसेंटली ओपन हुआ है और बहुत सारा अच्छे अच्छे वेडियेंट्स के फास्फूट एवेलेबल है यहाँ पर तो मैं इसका जो लोकेशन है एक्जाट लोकेशन हो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल में लिंक कर दू होंगी आप इस व्लोग में बने रहे हैं और इस व्लोग को देखते रहे हैं तो आपको पता चलेगा कि यह नया सा सौप कैसा है कि मेरा नाम काजल प्रसाद है यह इसके फास्ट फूड हम लोग ने बनपूर श्यामबांद यह रंजन पली में कोला हुआ है यहां पर आपको चिकन रोल चाओं और चिकन पकोड़ा चिकन चिली चिकन कोशा फास्ट फूड यहां सब कुछ मिलेगा और अभी अभी यह जो काफे ओपन हुआ है यह बिल्कुल दया सा है तो आप अगर बनपूर यहां भी आसांसोल एडिया के है तो बिल्कुल यहां पर आका ट्राइ कर सकते हैं और काफी बजट में भी है तो आपको बिल्कुल भी दूर जाने की ज़र्वत नहीं है पास्ट के लिए अराम से बनप अगर होगा और बबिल्कुल एट क्वश्ब्र Nicolas और जो है तो यह अभी एक रोल बन रही है और एक रोल के साथ पनीर चिकेन और चिकन एक रोल भी यहाँ पर मिलता है तो काफी लार्ज साइज का रोल यहाँ पर बन रहा है मतलब एक खाकरी पेट भरने लाइक रोल्स है यहाँ पर इनके साइज इतने बड़े है तो यह एक रोल बन रहे हैं अभी मस्टर्ट का सॉस यहाँ पर डला है यह mustard sauce है काफी large size का roll है एक खाकर यह पेट भर जाएगा और यहाँ पर chicken kosa और chili chicken भी available है तो chili chicken मेरी बहुत ही favorite है तो मैं और एक दिन आके रहाँ पर chili chicken भी try करूंगी यह चिकन पकोड़ा है जो जिसका प्राइज है फिफ्टीन उपीस पंद्रा रुपे और इसके साथ और भी चिकन के आईटेम्स एबलेवल है यहाँ पर तो chicken kosa भी है ना chicken kosa भी एबलेवल है तो जिसका लगाटेस चच्चा है यह क्या मंद्रा है अच्चा है अच्चा यह चिकन फ्राइज है इसका एक पीस के मलब पड़ पीस कितना करके है पंदर रुपेया तो यह चिकन फ्राइज बन रहा है पहले मैंने दिखाया गो था चिकन पकोड़ा और यह चिकन फ्राइब है तो बहुत सारे वेडियंट्स अवेलेबल है यहाँ पर आप आकर भीकुल ट्राइब कर सकते हैं और जितने भी आइटेम यहाँ पर एवेलेबल है उनके सारे नेम और प्राइजिस मैंने सुरुवात में ही स्क्रीन नेमिंग करके मेंशन किया है आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं तो यह रहा चाउमीन और अभी मैंसे ट्राइब कर गए देखने वाली हूं कि कैसा टेस्ट है उसके बाद मैं इसका रिव्यू भी दूंगी तो ट्राइब करते फर्स्ट बाइट कि अज़ादा ओईली भी नहीं है कोई कोई शाउमीन में होता है बहुत जादा ओयल यूस किया जाता है इसमें ओयल काफी कर्म है बढ़िया टेस्ट है यह एंप्टी है अभी तो यहां पर कुछ और भी प्लैनिंग्स है मतलब फ्यूजर में यहां पर आइस्क्रीम या फिर केक्स का पालर भी ओपन हो सकता है तो अभी यह जग एंप्टी है और इस एक सेक्शन में अभी फास्पूट का दूसरा सेक्शन में अभी आइस्क्रीम और कोल्टिंग का एक पालर ओपन होने वाला है जन्दी में से यहां पर बनपूर एडिया के जो है तो उनको अभी फास्पूट के लिए दूर जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है युकि सामने में ही एक अच्छा सा फास्पूट का सौप ओपन हुआ है आप यहां पर आकर बिल्कुल ट्राइ कर सकते हो यह था इसके फास्पूट तिंडर की रिव्यू यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर से जरूर बताईए और आप यहां आकर जरूर विजिट कीजिए क्योंकि यह बहुती अच्छा बजट फ्रेंडली एक फूट कैफे है तो वीडियो अच्छी लगी तो आप में चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सब्सक्राइब जरूर दिएगा